हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? और उम्मीद करता हूं कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, अगर आप एक किसान हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और आप गन किसानी में भी आप गन्ने की खेती करते हैं तो ये वीडियो आपके लिए ही ज़रूरी है और आपको देखनी चाहिए। और वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि गन्ने की बुआई जब आप करते हो तो आप किस विधि से करते हो और आपको हम बताने वाले हैं आपको किस विधि से करनी है। तो उससे क्या फ़ायदा होगा? उससे फ़ायदा ये होगा कि अगर आप गन्ने की खेती करते हैं तो आपको जब चालीस पचास कुंटल आप बीघे का काटते हो गन्ना, या पचास कुंटल जितना भी आप काटते हो आपके बीघे में, तो उससे भी डबल पैदावार होने वाली है। और अब बताने वाले हैं कि जैसे गन्ने में जो दिक्कत होती है, सूखने की, गन्ना उखटने लगता है तो उसका क्या उपचार होता है, या गन्ने में ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है कि गन्ने में जो अड़तीस बीज है उसमें लगने लगता है कीड़ा, और उसका भी क्या करना है। अगर आपने कोरोजन नहीं लगाई तो आपको गन्ने की जो मात्रा होगी आपको आधी ही प्राप्त होगी। जितना गन्ना निकलना चाहिए वो इतना गन्ना नहीं निकलता है, उसमें लगभग आधा ही गन्ना आपको मिलेगा। तो उसका भी हम आपको इस वीडियो में पूरा उपचार बताने वाले हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं आपको गन्ने की बुवाई कैसे करनी है। तो दोस्तों चलो स्टार्ट करते हैं, वीडियो के साथ बने रहिए। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें और चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को लें सब्सक्राइब। तो चलो दोस्तों वीडियो चालू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम ज़मीन पर दो बाय दो का खड्डा खोद लेते हैं, जिसमें लंबाई चौड़ाई जो होगी उसकी गोल आकार का होगा और लगभग दो फीट चौड़ाई का होगा। और इसको हम कर लेते हैं विकसार, जैसे कि सारी लेयर चारों तरफ से इसको बराबर कर लेते हैं। तो ये खड्डा खोद के हो गया ये तैयार। अब दूसरा खड्डा खोदते हैं। दोस्तों एक खड्डे से दूसरे खड्डे के बीच की दूरी लगभग चार फीट होनी चाहिए। चार फीट का आप गैप लेंगे, चार में आप पाँच भी लेंगे, कोई बुराई नहीं है, लेकिन मैं आपको यहाँ पे करके दिखा रहा हूँ, सिर्फ पाँच चार फीट का करके दिखा रहा हूँ। चार फीट का गैप लेना है एक दूसरे खड्डे के बीच का। यहाँ पर अब दूसरे खड्डे की खुदाई करने वाले हैं हम, दूसरा खड्डा खुदेगा। तो दोस्तों हमारे दोनों खड्डे तैयार हो गए हैं। अब इनमें डालना है हमको गन्ना, गन्ने का बीज डालना है। दोस्तों गन्ने का बीज कैसा होता है आप तो जानते ही हो। दोस्तों ये है गन्ने और इनको कटिंग कर ले, लेते हैं। दो दो आँख की इसकी कटिंग हो जाएगी, जैसे कि अब आप देख रहे हैं यहाँ पे ये गन्ना है, इसकी दो दो आँख लगभग ये इसकी आँख है गन्ने की, और इसकी आँख को हम दो दो आँख एक साथ काट लेते हैं, यहाँ से यहाँ से लेके और यहाँ तक का हम इसको कट कर लेते हैं। जैसे दोस्तों आप देख रहे हो ये है गन्ने के, ये गन्ने में से दो चार छः एक सात, सात और ये आठवां, इस जो सबसे नीचे वाला होता है इसको आप अलग गिर देना, इसको बुआई ना करें। इसकी इसकी जो बुआई करते हैं तो इसकी आंखें जो होती है ठीक से नहीं जम पाती हैं, तो गन्ने का नीचे नीचे का जो पार्ट होता है उसको आप कभी ना बोएँ, इसको अलग गिर दें। इसी तरह से सारे गन्ने काट लेते हैं जो आवश्यकता अनुसार होते हैं, जितने इस गड्ढे के लिए चाहिए इतने आप गन्ने काट लीजिए। तो दोस्तों आप गन्ना लगा लीजिए इसमें, इस खड्डे में इस तरह से आपको गन्ना लगाना है, ठीक है। आप खड्डे में गन्ना रख लेंगे इस तरह से।
इस तरह से रख देंगे, ठीक है। दोस्तों इस तरह से आप गन्ना रख लेना जिस तरह से इसमें रखा गया है। और भी चौड़ा करना चाहें इस खड्डे की चौड़ाई भी बढ़ा सकते हैं, उसको डबल राउंड दे सकते हैं। मतलब जिस तरह से ये राउंड फिगर में दिया हुआ है चारों तरफ से, इस तरह से इसको डबल भी लगा सकते हैं। आप इसको थोड़ा चौड़ा रख लें, तीन फीट का कर लें तो इसको आप डबल लगा सकते हैं इसमें। दोस्तों बताया गया है कि ये जो विधि है, जो गन्ने बुवाई के सबसे बेस्ट विधि है, इस, इसमें सबसे कम लागत और दुगना गन्ना निकलता है खेत में। और दोस्तों इस दूसरे वाले खड्डे में भी हम इसी तरह से सेम इसी तरह से इसमें हम इसमें गन्ना डाल देते हैं। दोस्तों ये गन्ने की सबसे बेहतरीन बुआई है अब तक की। जैसा आपने यहाँ देखा है कि इसमें इस तरह से राउंड किया है हमने और इतने गन्ने रखे हैं इसमें, ठीक है। और ये वाली जो बुआई है ये इस तरह से भी आप कर सकते हो, इसमें ज़्यादा पेंडे डलेंगे जिसमें ज़्यादा गन्ना डालना पड़ता है, लेकिन बुआई दोनों ही बेहतर हैं। इसमें थोड़ा सा गड्ढा चौड़ा करना पड़ता है इस वाली बुआई में, तो आप इस तरह से भी कर सकते हो। दोस्तों इसमें आप उर्वरक डाल दीजिए, डाई जो डालते हैं वो भी, और गोबर की खाद जो डालते हैं वो भी इसमें डाल सकते हैं और डालना चाहिए। गोबर की खाद बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है इसके लिए, गोबर की खाद इसमें डालना है आपको। और इसमें डाई भी डालना है, डाई बहुत ज़रूरी होती है, डाई से जमाव अच्छा आता है। इसमें डाई डालने के बाद में और इसके ऊपर थोड़ी थोड़ी मट्टी डालनी है बस, ज़्यादा मट्टी नहीं डालनी है। इसको थोड़ा थोड़ा डस्ट ढकना है। इस खड्डे को पूरा जितना ये लगभग एक फीट का होता है इसको भरना नहीं है पूरा, ठीक है। इसमें थोड़ी थोड़ी मिट्टी इसको डाल देनी है। इस तरह से आप इसको कवर कर देंगे, पेंडा दिखना नहीं चाहिए बस थोड़ा थोड़ा, ठीक है। इस तरह से आप इसको कवर कर दें और इसमें थोड़ा थोड़ा आप पानी डाल दें, हल्का सा पानी डालना है इसमें, पूरा इस खड्डे को भरना नहीं है, इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालना और इस तरह से इसको कर देना है। दोनों ही खड्डे इस तरह से बारी बारी से भर देने हैं आपको। तो दोस्तों यहाँ पे बुवाई इसकी पूरी हो जाती है। इस खड्डे को ऐसे रहने देना है, इसमें हल्का सा पानी डालना है। अगर ज़मीन नमी में है, काफ़ी नमी है ज़मीन में, तो आप इसको ऐसे ही छोड़ सकते हैं। हल्का सा फुल्का पानी चाहिए इसको। और उसके बाद में जो फसल कटेगी वो आपकी कटेगी दोगुनी, जितनी आपकी फसल कटती थी पहले उससे ज़्यादा गन्ना इसमें निकलेगा। ये हमारा वादा है आपसे, आप इसको कर सकते हैं, बहुत ही आसान है। जैसा मैंने आपको बताया बहुत ही आसान ये विधि है। दोस्तों ये है गन्ना, और गन्ने में एक सबसे बड़ी समस्या होती है, गन्ना उखड़ने लगता है। जैसे मतलब पूरा गन्ना खड़ा होगा और पूरा का पूरा जितना ये बड़ा गन्ना आप देख रहे हो, ये गन्ना पूरा सूखने लगता है, पूरा नीचे से ऊपर तक का गन्ना पूरा मूंढा जो होता है इसका सूखने लगता है। तो दोस्तों उसके लिए आपको मैं बताने वाला हूँ, तो उसमें आप एक एकड़ में पानी के साथ में फिटकरी डाल दें उसमें, तो ये समस्या बहुत कम हो जाती है। इसमें बीमारी लगती है ये कीड़े वाली, तो आप कीड़े को मारने के लिए इसमें नीला थोथा डाल सकते हैं। नीले थोथा की जो, जो पर्याप्त मात्रा होती है वो पानी में इसको डाल दीजिए, तो जो कीड़ा होता है उस कीड़े की समस्या कम हो जाती है।
और आपको कोराजन टाइप की किसी भी तरह की दवा लगाने की ज़रूरत नहीं है।
इसमें ज़्यादा खर्चा नहीं है, सबसे कम खर्चा और सबसे ज़्यादा इसमें पैदावार होती है। दोस्तों वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ में। और दोस्तों।